Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number 611 पर आ जाइए UPPCS के लिए और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Indian Geography के प्रश्नों पर। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसको रहस्यमयी झील कहा जाता है बताइए। रहस्यमयी झील किसको कहा जाता है इनमें से? रूपकुंड को। ठीक है, रूपकुंड जो झील जो है रहस्यमयी झील है, है कहाँ पर ये? ये है उत्तराखंड में। तो रूपकुंड झील को रहस्यमयी झील की संज्ञा दी जाती है और यह भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित एक हिम झील है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। भारत की निम्नलिखित झीलों में से कौन जम्मू कश्मीर में अवस्थित है? तो पढ़िए और एलिमिनेट करिए। फुलहर झील तो उत्तर प्रदेश में है, यूपी में, ठीक है, तो ये तो होगा नहीं। कोलेरू जो है वो आंध्र प्रदेश में, ये भी नहीं होगा। ठीक है, हमीरसर जम्मू कश्मीर वाली हो गई। अंचार, ठीक है, हाँ सॉरी, हमीरसर जो है वो हो गई गुजरात वाली, तो एलिमिनेट कर दीजिए। अंचार झील जो है ये जम्मू कश्मीर में हो जाएगी। तो देखिए कोलेरू झील जो है वो आंध्र प्रदेश में हो गई, हमीरसर झील जो है गुजरात में हो गई, और फुलहर झील हो गई यूपी उत्तर प्रदेश में, और अंचार झील जो है वो है केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में। तो सी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कयाल क्या है? तराई मैदान है, गंगा डेल्टा है, दक्कन पठार की रेगड़ है, या फिर केरल के लैगून है? बताइए। रेगड़ मतलब रेगड़ या रेगुर, ठीक है, यानी काली मिट्टी की बात हो रही है। तो काली मिट्टी तो है नहीं ये, गंगा डेल्टा भी नहीं है, तराई मैदान भी नहीं है, यह है केरल में लैगून। तो केरल स्थित लैगून झीलों को कयाल के नाम से संबोधित किया जाता है। यहाँ कई कयाल पाए जाते हैं, जैसे कि बेम्बनाड कयाल, अष्टमुडी कयाल और पुन्नामाद कयाल। बर्फ से ढकी एक झील है घेपन, कहाँ पर स्थित है ये? बर्फ से ढकी झील घेपन कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो बर्फ से ढकी झील घेपन जो है हिमाचल प्रदेश में और हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। निम्नलिखित में से कौन सी कृत्रिम झील है? कृत्रिम झील यानी कि मानव निर्मित हो गई। ठीक है, कौन सी है इनमें बताइए। देखिए रेणुका तो एक प्राकृतिक झील है, तो ये तो हो गई नहीं। नैनीताल झील भी एक प्राकृतिक झील है, कोलेरू आंध्र प्रदेश की प्राकृतिक झील है। कोडाई कनाल, कोडाई कनाल ये मानव निर्मित झील है, यानी कृत्रिम झील हो गई।
तो कोडाई कनाल झील जो है ताजे पानी की एक मानव निर्मित झील है, यानी कृत्रिम झील है। यह झील तमिलनाडु के डिंडीगुल जिले के कोडाई कनाल शहर में स्थित है। बाकी विकल्प में जितनी भी झीलें दी हैं वो प्राकृतिक झील हैं। रेणुका झील जो है हिमाचल प्रदेश में है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? किस जलप्रपात को? चित्रकूट जलप्रपात को। तो चित्रकूट जलप्रपात जो है छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर जिले में जगदलपुर के पास इंद्रावती नदी पर अवस्थित है। और चित्रकूट जलप्रपात की जो ऊंचाई है वो है नब्बे फीट तथा इसे भारत का नियाग्रा प्रपात के रूप में भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। अमृतधारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? अमृतधारा जलप्रपात महानदी पर नहीं है, इंद्रावती पर नहीं है, मनियारी पर नहीं है, यह है हसदो नदी पर। ठीक है, हसदो नदी। तो अमृतधारा जलप्रपात छत्तीसगढ़ राज्य में हसदो नदी पर स्थित है। यह छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले में है। यहाँ हर साल महाशिवरात्रि के अवसर पर अमृतधारा महोत्सव जो है उसका आयोजन किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक लैगून नहीं है? देखो लैगून होती है प्राकृतिक, ठीक है, प्राकृतिक झील, यानी लैगून नहीं है तो वो कृत्रिम होगी, मानव निर्मित होगी। तो अष्टमुडी केरल की एक प्राकृतिक है, ठीक है, प्राकृतिक लैगून है, तो ये तो हो नहीं सकता। चिल्का झील उड़ीसा का प्राकृतिक लैगून है। पुलिकट प्राकृतिक लैगून है। पेरियार जो है ये मानव निर्मित झील है, ठीक है, तो सी हो जाएगा इसका आंसर। तो समुद्र से पृथक होकर तटीय क्षेत्रों में निर्मित छिछली खारे पानी की झीलें लैगून झीलें कहलाती हैं। पेरियार झील पचपन वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल की एक कृत्रिम झील है, यानी मानव निर्मित, मानव ने बनाई है। ये लैगून नहीं है, यह पेरियार नदी से जल प्राप्त करती है केरल में। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर पिनाकिनी के नाम से जानी जाती है? उत्तर पिनाकिनी के नाम से जानी जाती है कौन सी? पेनार नदी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। तो पेनार नदी उत्तर पिनाकिनी के नाम से जानी जाती है। इसका उद्गम है कर्नाटक के कोलार जिले की नंदी पहाड़ी, ठीक है, नंदी पहाड़ी से निकलती है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। गोदावरी नदी महाराष्ट्र के किस जिले में से निकलती है? किस जिले से निकलती है? गोदावरी नासिक से निकलती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। तो गोदावरी नदी महाराष्ट्र के नासिक जिले में पश्चिमी घाट के ढलान में स्थित त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। इसे दक्षिण भारत की गंगा या बृहद गंगा भी कहा जाता है। इम्पोर्टेंट है प्राणहिता, मंजीरा, बेनगंगा, इंद्रावती, वर्धा और पूर्णा इसकी सहायक नदियां हैं। इसकी किसकी? गोदावरी की। सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाली है बेनगंगा, प्राणहिता, मंजीरा।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। दक्षिण भारत की नदियाँ प्रमुख रूप से निम्नलिखित में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती हैं? इस तरह के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, बताइए। दक्षिण भारत की नदियाँ कौन सा अपवाह तंत्र रखती हैं? वृक्षनुमा, ठीक है, वृक्षनुमा ऑप्शन नंबर सी। तो दक्षिण भारत की नदियाँ प्रमुख रूप से वृक्षनुमा अपवाह प्रतिरूप रखती हैं। इस प्रतिरूप में मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियाँ वृक्ष तथा उसकी शाखाओं जैसी आकृति का निर्माण करती हैं। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है बताइए? भाखड़ा नांगल या हीराकुंड? चलिए रिहंद को एलिमिनेट कर देते हैं, नागार्जुन को भी। देखिए भारत का सबसे लंबा, भारत न केवल भारत बल्कि विश्व का सबसे लंबा डैम है ये, ठीक है, हीराकुंड डैम महानदी पर। तो हीराकुंड बांध न केवल भारत बल्कि विश्व का सबसे लंबा बांध है और महानदी पर बना यह बांध उड़ीसा के संबलपुर जिले में स्थित है। इस बांध से लगभग दस हेक, दस लाख हेक्टेयर क्षेत्र की सिंचाई की जा रही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए, तेरहवां प्रश्न है, चमेरा बांध किस नदी पर बनाया गया है? सतलज, रावी, व्यास या चना बताइए। चमेरा बांध बनाया गया है रावी नदी पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो चमेरा बांध जो है हिमाचल प्रदेश के चंबा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और यह रावी नदी पर बनाया गया है। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए, चिल्का झील जो कि उड़ीसा राज्य में स्थित है, निम्नलिखित में से किस डेल्टा के दक्षिण ओर स्थित है बताइए। किस डेल्टा के दक्षिण में स्थित है ये? बैतरणी, ब्राह्मणी या महानदी? बताइए, इन तीनों में से एक है। और चिल्का झील न केवल भारत बल्कि एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और महानदी के दक्षिण में स्थित है ये, ठीक है, महानदी डेल्टा के दक्षिण में स्थित है। तो चिल्का झील भारत के उड़ीसा राज्य में महानदी के मुहाने पर स्थित है, स्थित न केवल भारत बल्कि एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ठीक है, यह महानदी डेल्टा के दक्षिणी ओर स्थित है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, पंद्रह प्रश्न है, थोसेरघर वाटरफॉल निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है बताइए। थोसेरघर जलप्रपात किस राज्य में है? महाराष्ट्र, कर्नाटक, उड़ीसा या मध्य प्रदेश? सॉरी, थोशेघर है, ठीक है, थोशेर घर नहीं है, थोशेघर। थोशेघर वाटरफॉल कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। तो थोसेघर वाटरफॉल या जलप्रपात महाराष्ट्र के कोंकण क्षेत्र के सतारा शहर में स्थित है। तो ये कुछ झीलों से संबंधित प्रश्न, कुछ जलप्रपात से संबंधित, ठीक है, मैच करने के लिए हम पूछ ले जाते हैं इस तरह के प्रश्नों यूपी PCS के एग्जाम में, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।